हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। शेयर मार्केट एक और वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैंने एक वीडियो दो घंटे पहले बनाया था, वो रेगुलर वीडियो था, बट अभी मैं अर्जेंट में वीडियो बना रहा हूँ। मैं एक काम कर रहा था, अपना काम छोड़ के आप लोगों के लिए सबसे पहले वीडियो बना रहा हूँ। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर आप चूक गए हो तो मैं एक काम कर रहा था और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये अर्जेंट में बना रहा हूँ, बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग खबर है, तो उसके बारे में अपडेट करना था। ज़्यादा घुमाना फिराना नहीं है, सीधा मैं आप लोगों के लिए न्यूज़ लाया हूँ, राइट। सबसे पहले सबसे तेज। और दोस्तों, अगर आप बिल्कुल अगर आप वीडियो अगर अच्छा लगा तो कमेंट करके बताइएगा और बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहली बार, जिससे इस तरह की वीडियो मैं सबसे पहले आपके लिए न्यूज़ ला सकूँ, राइट। अब आप सोचेंगे न्यूज़ कौन सी है, बताइए, जल्दी बताइए। ठीक है, अब सीधा चलते हैं। दोस्तों, ये मूडी ने अभी लगभग आठ बजे की न्यूज़ है, आठ बजे सात पंद्रह हो रहे हैं, दस मिनट पहले की न्यूज़ है। मूडी ने YES बैंक की रेटिंग अपग्रेड किया है, राइट, बी टू से बी थ्री कर दिया है। एक साल पहले दिसंबर में देखिए बी वन से बी टू किया था, अभी बी टू से बी थ्री किया है। आप बोलेंगे कि ये तो पहले की न्यूज़ है। वन मिनट अपडेटेड नवंबर दस सात बज के सात मिनट, अभी कितने हो रहे हैं, सात बज के पंद्रह मिनट। सात बज के सात मिनट पे न्यूज़ अपडेट हुई और मैं आपके लिए लाया हूँ ये न्यूज़ सात बज के पंद्रह मिनट पे वीडियो बना रहा हूँ, अभी थोड़ी देर में वीडियो अपलोड हो जाएगा। सो दोस्तों, ये खबर है, मूडी ने रेटिंग अपग्रेड किया है, कितना, बी टू से बी थ्री कर दिया है, पूरा डिटेल इसने आउटलुक दिया हुआ है, राइट। तो इस चीज को अब देखिए, आप बोलेंगे कि ये कौन सी खबर है, ये तो ठीक है, तो मैं बताऊंगा लास्ट टाइम मूडी ने अपग्रेड किया था तो क्या हुआ था और इस बार क्या होने वाला है। The agency said that upgrade reflects Moody's expectation of a further improvement of the bank credit profile. So दोस्तों, बैंक की क्रेडिट प्रोफाइल मतलब इनका जो क्रेडिट प्रोफाइल है, जो लोन देने की क्षमता है एज ए बैंकर, वो इम्प्रूव हुई है और आगे आने वाले दिनों में और इम्प्रूव होगी। इसके चक्कर में देखिए मूडी ने आउटलुक बी टू से बी थ्री कर दिया है और आउटलुक पॉजिटिव कर दिया। लास्ट टाइम इन्होंने बी वन से बी टू किया था, इस बार बी टू से बी थ्री किया है। आप देखो दोस्तों, अगर आप मेरे काम को अगर पसंद करते हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार आए हो, और बिल्कुल एक कमेंट करके बताइएगा काम कैसा लगा। मैं देखिए सात बज के पंद्रह मिनट हुए हैं, मैं कुछ दूसरा काम कर रहा था और मैं अपना काम छोड़ के सबसे पहले मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। देखिए सात बज के सात मिनट पे वीडियो ये चीज़ अपडेट हुई है। मूडी ने रेटिंग अपग्रेड किया है बी टू से बी थ्री। आप बोलेंगे कि पिछली बार क्या हुआ था जो इस बार हो जाएगा, तो ठीक है, पहले मैं न्यूज़ कवर कर लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ था और क्या हो जाएगा। बी टू से बी थ्री किया, आउटलुक स्टेबल कर दिया और डिटेल में रिपोर्ट आएगी, मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए लास्ट टाइम क्या हुआ था कि एक साल पहले जब मूडी ने अपग्रेड किया था, यहाँ पे देखिए ये नवंबर दिसंबर पाँच को अपग्रेड किया था, उसमें शेयर चल रहा था पंद्रह रुपये चौदह रुपये, सेम जो है वहां से इक्कीस रुपये तक गया था। फिर से देख रहा हूँ, फिर से बता रहा हूँ, आप जो है सर्च करके देख लीजिएगा अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ, आपको लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो। लास्ट टाइम रेटिंग अपग्रेड किया था तो यहाँ पे देखिए पाँच दिसंबर को किया था और ठीक एक हफ्ते में शेयर पंद्रह चौदह रुपए से कितना पहुंच गया था, इक्कीस रुपए, बीस रुपए सत्तर पैसे पहुंच गया था। फिर से देखिए मूडी ने अपग्रेड किया है, फिर से मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आज की डेट में फिर से अपग्रेड किया है और बी टू से बी थ्री कर दिया, आउटलुक पॉजिटिव कर दिया है। अपनी एक डिटेल रिपोर्ट दी है, उस रिपोर्ट में साफ साफ लिखा हुआ है कि इनकी जो लोन देने की क्षमता है, क्रेडिट प्रोफाइल है, वो अपडेट हो गई है, वो बढ़िया हो गई है। इसके चक्कर में बी टू से बी टू से ये बी थ्री कर दिया है, राइट। अब इसके चक्कर में दोस्तों एक अपर सर्किट का सिलसिला चलना चाहिए। आप बोलेंगे क्यों अपर सर्किट का सिलसिला चलना चाहिए, तो दोस्तों ये देखिए लास्ट टाइम जब पाँच अक्टूबर पाँच दिसंबर को मूडी ने अपग्रेड किया था तो अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगा था, उसमें पाँच पाँच परसेंट का अपर सर्किट था, तो तेरह चौदह रुपए से साढ़े पौने पौने पंद्रह हुआ था, फिर सोलह हुआ था, पाँच पाँच परसेंट सर्किट था, फिर अट्ठारह रुपए के आसपास अपर सर्किट बीस परसेंट कर दिया गया था, तो वहां से सीधे बीस रुपए हुआ था। इस बार देखिए सर्किट बीस परसेंट का है, इसमें पाँच परसेंट चार परसेंट वाला खजाना खत्म। अब देखिए सर्किट बीस परसेंट का है तो एक अच्छा खासा सर पर सर्किट का सीरीज चलना चाहिए, बात समझ रहे हैं, मतलब सर्किट पे सर्किट, सर्किट पे सर्किट चलना चाहिए दोस्तों। ऐसा मैं एक पुराना एक्सपीरियंस है जो पाँच दिसंबर को मोदी ने रेटिंग अपग्रेड किया था एक साल पहले, तब जो है सर्किट पे सर्किट चला था। और इस बार देखिए जो फिर से मूडी ने रेटिंग अपग्रेड किया है उसके चक्कर में ये सर्किट पे सर्किट का सिलसिला चलना चाहिए। सो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर मेरे काम को पसंद करते हैं तो कमेंट करके जो है बताइएगा कि कैसा रहा काम। मैं देखिए कुछ काम कर रहा था, उस काम को छोड़ के सबसे पहले आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। अभी आपको कहीं, आपको जब ये वीडियो पता भी चलेगा, आप देखेंगे मेरा वीडियो, तब भी आप चौंक जाएंगे कि ऐसा क्या हुआ, क्योंकि अभी कहीं भी नहीं है, अभी दस मिनट पहले की न्यूज़ है, लोग तो इधर उधर काम कर रहे होंगे। मैं भी, मैं चूंकि न्यूज़ देखता रहता हूँ, आपके लिए कुछ अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ हो तो YES बैंक के बारे में मैं आपको निकालूँ। और देखिए इसमें एक साल पहले देखिए सीधा चौदह रुपये से इक्कीस रुपये गया था, इस बार फिर से शेयर कितने रुपए पे, तेरह रुपए। होप जो है इक्कीस रुपए इस बार क्रॉस कर देगा और सर्किट पे सर्किट का जो सिलसिला है वो चलेगा। तो ये चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों। मीनवाइल पहले भी अच्छी खबरें आई थी, देखिए इसमें इन्होंने नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शरद शर्मा को अपॉइंट किया था, कितनी अच्छी अच्छी खबरें इसमें पहले भी आ चुकी हैं, राइट। तो ये सब खबरें थी दोस्तों। देखिए RBI panel call over ARC की भी न्यूज़ थी। एआरसी में देखिए ये मैंने आप इसमें एक वीडियो बनाया हुआ था तो मैं दोबारा नहीं बताऊंगा पूरा डिटेल में, लेकिन इतना जान लीजिए कि ये एआरसी वाली न्यूज़ थी। एआरसी में क्या है कि एक फेवरेबल YES बैंक के लिए होने वाला था, क्योंकि जो फ्रॉड अकाउंट थे YES बैंक के वो पहले एआरसी में इंक्लूड नहीं था, अब जो है फ्रॉड अकाउंट भी एआरसी में इंक्लूड होने वाले हैं।
सो दोस्तों ये सब चीज़ें जो अच्छी अच्छी चीज़ें होते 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 अब रेटिंग अपग्रेड की बात आ गई। अब देखिए फाइनली किसने रेटिंग अपग्रेड किया है, सबसे बड़े ब्रोकर एजेंसी ने, किसने? मूडी। अब आप बोलेंगे अभी भी वीडियो में कमेंट करके कि नहीं ये कुछ नहीं होगा, तो दोस्तों मैंने नहीं बोला था मूडी को रेटिंग अपग्रेड करने के लिए, राइट। मूडी ने देखा, समझा, सब कुछ किया, पूरा कमेंट दिया है। देखिए 10 नवंबर 2021 सात बज के सात मिनट, अभी देखिए सात बज के बीस मिनट हो रहे हैं, मैं दो मिनट में वीडियो अपलोड करने वाला हूं आप लोगों के लिए। The agency said that upgrade reflects Moody's expectation of a further improvement in the bank profile driven by the cleanup of legacy stress. सीधा सीधा पहले B2 था, B3 कर दिया। दोस्तों B3 ऐसा है कि अच्छे अच्छे बैंकों का B3 है। अब उसी अच्छे Axis bank, ICICI bank, HDFC bank की श्रेणी में शामिल हो गया है कौन सा, अपना YES बैंक, क्योंकि इसकी रेटिंग हो गई है B3 और स्टेबल हो गई है। The agency says that upgrade reflects Moody's expectation of a further improvement of the bank's credit profile. तो दोस्तों बैंक की क्रेडिट प्रोफाइल समझ रहे हैं, एज ए बैंकर इसको लोन देने की क्षमता है बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुई है। सो दोस्तों सबसे फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये तो आपको न्यूज़ पता चल गई, लास्ट टाइम फिर से बता रहा हूँ कि जब पिछली बार रेटिंग अपग्रेड हुआ था तो शेयर तेरह चौदह रुपए पे था, मूडी ने ही अपग्रेड किया था पाँच दिसंबर को। मैं टाइम ही बता रहा हूँ, पाँच दिसंबर गूगल के सर्च करके आप पता कर लीजिएगा। बहुत लोग बोलते हैं मैं झूठ बोलता हूँ, आज भी किसी ने वीडियो पे कमेंट करके बोला था कि आपको झूठ बोलते हुए कुछ कितना मुँह दर्द नहीं करता या फिर क्या शर्म नहीं आती, ऐसा कुछ। तो दोस्तों मैं फिर से बता रहा हूँ, लास्ट टाइम पाँच दिसंबर को रेटिंग अपग्रेड हुआ था, पाँच दिसंबर 2020 को, तो शेयर चौदह से बीस गया था, इक्कीस। इस बार देखिए 10 नवंबर को रेटिंग अपग्रेड हुआ है, तो शेयर होपफुली देखिए 10 नवंबर को रेटिंग अपग्रेड हुआ है तो होपफुली शेयर इक्कीस रुपए क्रॉस करके चौबीस पच्चीस रुपए पे जाना चाहिए। क्योंकि देखिए रेटिंग में देखिए बी टू से बी थ्री हुआ है, एक्सिस बैंक, HDFC बैंक का भी रेटिंग बी थ्री है, तो उन बैंकों की श्रेणी में यह शामिल हो गया, राइट। सो दोस्तों प्लीज़ अगर चैनल पर नए हैं तो कमेंट करके बताइएगा, और चैनल नए बंदे हैं वीडियो पे पहली बार देख रहे हैं चैनल को, तो आप सब्सक्राइब करिए, मुझे एक थम्स अप दीजिएगा। Thank you.